हेलो एवरीवन, आप सभी को आशा IDEAL COOKING में स्वागत है। तो आज हम आम की सब्ज़ी तैयार करेंगे, तो इसीलिए हम आम की पेड़ के पास आई हूँ। तो देखिए ढेर सारा आम है, तो इसी में से हम आम तोड़ लेंगे और फ्रेश फ्रेश हम इसका सब्ज़ी तैयार करेंगे। तो ढेर सारा आम भी है और बहुत ही छोटा छोटा है, अभी तक ये बड़ा नहीं हुआ। और आपको दिखा रही हूँ, देखिए आप अंदाज़ कर सकती हो कितना बड़ा है। तो इसे कैरी भी कहती है। अभी तक इसके सीड्स जो है अच्छी तरह से बने नहीं। तो हम आम तोड़ रही हूँ और इसी आम की हम सब्ज़ी तैयार कर ले लेंगे और आपके साथ शेयर भी करेंगे। तो देखिए हमने आम तोड़ लिया, तो चार आम की हम सब्ज़ी तैयार करेंगे। बहुत ही चटपटा तीखा सब्ज़ी तैयार करेंगे और सूखे सब्ज़ी। तो आम को हम पहले अच्छी तरह से इसी तरह मचल मचल कर हम धो लेंगे, इसमें कोई भी गंदगी ना रहे। तो अच्छी तरह से हम दो तीन पानी से धो लेंगे। तो इसी तरह हमने दो तीन बार पानी से धो लिया और इसे हम काट लेंगे। तो देखिए इसके जो सीड्स है बहुत ही नरम है, अभी तक हार्ड नहीं हुए। तो इसके सीड्स हमने निकाल लिया इसी तरह। और जिस तरह से हमने काट रही हूँ और इसे हम बहुत ही पतला कर काट रही हूँ, आप देखिए। तो जिस तरह आलू वगैरह सब्ज़ी हम काटती हूँ उसी तरह ही हमने काट लिया। तो सारे हम इसे काट लेंगे और आपके मनपसंद शेप से आप काट सकती हो। तो सारे काटने के बाद हम यहाँ पर नमक डाल रही हूँ आम में। तो मिक्सिंग बाउल में इसी तरह हम मिक्स कर रही हूँ आम को और एक घंटे के लिए एक साइड में हम इसे रखेंगे। तो अब हम मसाला तैयार करेंगे। धनिया ले लिया, सौंफ ले लिया, उसके साथ ये जीरा है और हम मेथी ले लिया। इसकी फ्लेवर बहुत ही अच्छी आती है। तो छोटा सा फ्राई पैन में हमने डाल दिया और, और अब हम इसमें डाल देंगे अजवाइन। ये डालने से तो बहुत ही अच्छी फ्लेवर आती है। और सारे मसाला को हम अच्छी तरह से धीमी आंच में भून लेंगे। तो इसी तरह भुनाई करने के बाद जब ये ठंडा हो जाएंगे तब हम उसका पाउडर तैयार कर ले लेंगे। तो ये ठंडा भी हो गई और इसे हम पाउडर कर लिया। तो देखिए दरदरा कर हमने पाउडर तैयार किया और इसे एक साइड में हम रखेंगे। जब हम आम की सब्ज़ी तैयार करेंगे इसी में से मसाला हम दो चम्मच डाल देंगे। तो यहाँ पर आम थोड़ा सॉफ्ट हो गई और इसमें से थोड़ा सा पानी भी निकल आई। तो आम को हम प्लेट में निकाल लेंगे और इस पानी को हम यूज़ नहीं करेंगे।
तो देखिए इतना सारा पानी निकाल आई और इसे हम एक साइड में रख देती हूँ और पैन गरम हो गई, उसमें हम सरसों के तेल भी डाल दिया। तो तेल गरम हो जाने पर हम उसमें डाल देंगे क्रश किए हुए लहसुन। तो एक लहसुन के कलियाँ हमने निकाल लिया और उसे तेल में डाल दिया और इसमें हम एक सूखे लाल मिर्च भी डाल रही हूँ। इसके फ्लेवर बहुत ही अच्छी आती है। तो हमें ब्राउन कर भून लेना है और पाँच फोड़न हम आधा चम्मच डाल दिया और इसके फ्लेवर आम में बहुत ही प्यारा सा आएँगे और इसके स्वाद तो लाजवाब आएँगे। तो हमने आम डालकर अच्छी तरह से लहसुन, मिर्च और जो पाँच फोड़न हमने डाल दिया था, इन सारे मसाला के साथ बहुत ही अच्छी तरह से एक से डेढ़ मिनट के करीब हम भून लेंगे। तो हमने इसी तरह भून लिया और अब हम इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी डाल देंगे। तो हल्दी पाउडर हमने डाल दिया, बहुत ही अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो हल्दी के साथ हम फिर से एक मिनट के करीब स्लो टू मीडियम फ्लेम में हम भून रही हूँ। तो तेल थोड़ा ज़्यादा ही डालिए, हम बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे, तेल में ही ये अच्छी तरह से पकेंगे। और आम की जो छिलका की कलर थी वो भी चेंज हो गई और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल रही हूँ, क्योंकि पहले भी हमने नमक डाली थी, उसी हिसाब से हमें नमक डालना है। और ये फिफ्टी परसेंट भी पके हुए हैं और हम इसमें डाल देंगे मसाला, जो मसाला हमने तैयार किया था। तो देखिए मसाला हम सारे नहीं डालेंगे, सिर्फ दो चम्मच मसाला हम डाल देंगे, क्योंकि हम आम की सब्ज़ी बहुत ही कम तैयार कर रही हूँ, इसीलिए मसाला भी हमें कम डालना है। अगर ज़्यादा हम तैयार करेंगे तो ज़्यादा मसाला हमें लगेंगे इसमें। तो बाकी मसाला को हम जार में भर कर रखेंगे, जब हम दूसरी रेसिपी इसी तरह के तैयार करेंगे तब हम ये मसाला यूज़ करेंगे। तो अच्छी तरह से हमने मिला लिया और आपको हम एक चेक कर कर दिखा देंगे। तो देखिए ये बहुत ही अच्छी तरह से सॉफ्ट हुए और भी सॉफ्ट हो जाएंगे। थोड़ी देर पका लेंगे हम एक से डेढ़ मिनट के करीब। तो इसी तरह हम मिला लिया और एक से डेढ़ मिनट भी हम अलट पलट कर धीमी आंच में पका भी लिया और इसमें हम डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। तो लाल मिर्च पाउडर डालने से इसके कलर बहुत ही प्यारा सा आ जाती है और इसके तीखापन भी आ जाती है।
तो मिर्च आप अपनी टेस्ट के हिसाब से डालिए और इस सब्ज़ी हमने बहुत ही चटपटा, तीखा और खट्टा सब्ज़ी है। और इसे आप अचार भी कह सकती हो, ये इंस्टेंट अचार बन के तैयार हुए। और इसे आप आम की सूखे सब्ज़ी भी कह सकती हो। और देखिए, बिना झंझट के हमने झटपट तैयार किया और बहुत ही झटपट बन के भी तैयार हुए। और आपको नज़दीक से दिखा रही हूँ और ये बहुत ही स्पाइसी बने और डिलीशियस भी लग रही है देखने में। खाने में तो इसके जवाब नहीं है। और इसे आप रोटी या दाल चावल के साथ एंजॉय कर सकती हो। और ये देखिए कितना लाजवाब लग रही है। तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल में पहली बार आई है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी क्लिक कीजिए। जब हम नया वीडियो डालें तुरंत आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए, वीडियो आप आसानी से देख पाए। तो फिर मिलेंगे इसी तरह के चटपटा रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।